हेलो फ्रेंड्स, आज सीखेंगे sequence के फैब्रिक से हम कुर्ती की कटिंग करना, जिसके लिए हमने sequence का फैब्रिक लिया है। और हम आपको पहले अस्तर इस पे बताएंगे जॉर्जेट के कपड़े पे, फिर उसके बाद हम आपको जो हमारा sequence का है, ये जॉर्जेट का कपड़ा है, वो सितारे वाला है और ये जॉर्जेट है। जैसे हम इसकी कटिंग करेंगे ऐसी अस्तर की कटिंग करेंगे। सबसे पहले हम कपड़े को चार तह में बिछाएंगे। ये देखिए, पहले मैं कपड़े को दो फोल्ड में करूँगी, ठीक है। दो फोल्ड में करने के बाद अब मैं इसको चार फोल्ड में कर दूँगी, यानी कि चार तह में। लंबाई देख लेंगे, जितनी हमें लंबाई चाहिए होगी उतनी लंबाई लेने के बाद जैसे हम चालीस की तैयार करेंगे कुर्ती, और चौड़ाई में भी आपको अपनी ब्रेस्ट से दो इंच ज़्यादा लेना होता है कपड़ा, यानी कि जितनी भी आपकी ब्रेस्ट है तो हम पहले इसमें से अपना एक पार्ट कट करेंगे पीछे वाला, तो हमें कपड़े को दो तह में कर लेना है, क्योंकि एक पार्ट हमारा प्लेन होगा, एक पार्ट हमारा जो sequence का फैब्रिक है उसका होगा। तो यहाँ से देखिए मैंने छाती का चौथा हिस्सा ले लिया है और उसमें मैंने दो इंच ज़्यादा ले लेना है। आठ इंच नीचे मैं कमर पे निशान लगाऊंगी और तेरह इंच नीचे मैं हिप के लिए निशान लगाऊंगी, यानी कि हमें टोटल तीन निशान इसमें लगाने होते हैं। ये हो गया हमारी हिप का, और ये हो गया हमारी कमर का, और ये हो गया हमारी ब्रेस्ट का। अब हमें अपनी कमर का भी चौथा हिस्सा निकाल के और उसमें भी दो इंच ज़्यादा ले लेना है। एक पार्ट प्लेन होगा और इस प्लेन पार्ट के अंदर भी हम कॉटन का अस्तर लगाएंगे। आप साटन जो भी आपको पसंद हो वो आप इसमें लगा सकती हैं। बस नॉर्मल कुर्ती की तरह हम इसकी कटिंग कर देंगे। अब यहाँ से हम गोलाई दे देंगे इसमें इस तरीके से। ये देखिए मैंने गोलाई दे दी है इसमें बैक पार्ट के लिए, और यहाँ से थोड़ा सा किनारे वाले पार्ट को हम अलग कर देंगे। अब यहाँ से हम कटिंग कर देंगे, जैसे ड्राफ्टिंग आपको दिख रही है सेम उसी तरीके से हम इसकी, तो देखिए मैं यहाँ से कटिंग कर रही हूँ बिल्कुल उसी मेथड के, यानी जैसे मैंने ड्राफ्टिंग की है उसी के ऊपर मैं कटिंग करते हुए इसको नीचे की साइड ले आऊँगी। और मैं आपको फिर से बताती हूँ, अगर आपको दो पार्ट एक साथ कट करने हैं तो कपड़ा रखना होगा हमें चार फोल्ड में, यानी कि चार तह में। अगर हमें सिंगल पार्ट कट करना है तो हम सिर्फ कपड़े को दो तह में रखते हैं। जैसे कि ये पार्ट बिल्कुल अलग अलग कटिंग होंगे, जैसे आपको दिख रहा है ये sequence का फैब्रिक है, तो sequence के फैब्रिक से सिर्फ हम अपना फ्रंट पार्ट निकालेंगे, जो बाकी का हमारा बैक पार्ट होगा जॉर्जेट का वो हमारा प्लेन होगा। अगर आप चाहें तो आप इसमें भी ये sequence का फैब्रिक यूज़ करना चाहती हैं तो ये आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा लेना होगा, लेकिन ये फ्रंट में रखेंगी तो अच्छा रहेगा। मैं बस इसी कपड़े को, बस एक चीज़ ध्यान रखनी है आपको कि बंद वाली साइड से बंद वाली साइड मिलानी है और खुली वाली साइड से आपको खुली वाली साइड मिलानी है। और बिल्कुल जैसे हमने बैक पार्ट की कटिंग की सेम उसी मेथड से आपको पूरा कट कर देना है। अगर आप इसमें थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा रखना चाहती हैं तो आप इसमें एक्स्ट्रा भी रख सकती हैं, जैसे कि आपको थोड़ा बहुत इसमें सिलाई मार्जिन चाहिए या कुछ भी चाहिए तो आप इसमें एक्स्ट्रा रख लीजिए, वरना आप।
तो यहाँ से देखिए मैं इसको सेम ऐसे ही रख के कटिंग कर लूँगी। बिल्कुल बराबर कर लें इस जॉर्जेट के कपड़े को और बराबर करने के बाद ही इसकी कटिंग करें। ये थोड़ा सा जो एक्स्ट्रा है तो यहाँ से देखिए हम इस जॉर्जेट के कपड़े को अलग कर देंगे नीचे से और कट कटने के बाद तो देखिए हमारी ये कुर्ती है जो कट की तैयार है। सिलाई अगली वीडियो में सिखा देंगे। धन्यवाद।